जिनना दी उमर एकदी दो साला एकदी पान साला ते फैरी ब्रिगेड़ी मौके ते आगी सेगी ते उन्हान दुननों आस्पार लेके आएं बाक्याई डक्टर वल्लों इन्हान दूमरती कोशी कर देता गया सर अच्छा इस्तिमंदी पुलिस च्पार्टमेंड न सुच्छा पॉर से थर्मल ठाना मौके ते मुझूद सी गा ते बच्चियान दू चाक्के सिवल अस्पार लेके आएं बाक्यी इन्हादी इलाज रॉन मौत होगी सर जालंधर में कॉंग्रेस की राश्य प्रवक्ता अनुमा अचारे ने दुबारा पार्टी के घोशना पत्र बबात क है और घोशना पत्र में जो खास बाते हैं उनके बारे में उन्होंने बताया है इस दौरान उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस देश की सबसे पुरानी पार्टी है और उन्होंने हमेशा ही देश के हित में काम किया है अनुमा अचारे ने कहा कि आगर घोशना पत्र की बात की जा तो जलद्धर की ये तस्वीर आपको दिखा रहा है जहाँ पर कॉंग्रेस की प्रवक्ता अनुमा अचारे ने एक बार फिर से घोशनापत्र का जिक्र किया है Congress के गोश्रापत्र यानी manifesto की उन्होंने बात की है उन्होंने कहा है कि इस manifesto को बहुत इध्यान से बनाया गया है और हर वर्ग का खयाल इसमे रखा गया है विकास किया है आज तक Congress ने और आगे भी विकास के रन निती बनाते हुए इस पूरे मेनिफेस्टों को तयार किया गया है, जिसमें महिला समेट, किसान समेट, युवा समेट हर वर्ग को साधने का परियास किया गया है होशारपूर जिले में एक मरीज के परिजनों के डॉक्टर पर किये गए हमले के विरोध में फरीद कोट सिवल अस्पताल के डॉक्टर दो घंटे तक हरताल पर रहे, डॉक्टरों ने ओपीडी बंद कर विरोध प्रजर्शन किया है, साथी सरकार से डॉक्टरों और स्वास्त कर्मियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मांग की है इस मौके पर सिवल अस्पताल के SMO डॉक्टर विश्वदीब गोईल ने कहा कि अटाइक के कारण एक डॉक्टर के हालत गंभी हो गई है और वो लुद्यान अब भरती है, ऐसे में डॉक्टरों को काम करने में देकतों का सामना करना पड़ रहा है क्योंको गेट रहे लिए में में जो मांगा है वही है कि जो हेल्थ स्टाफ है टे डॉक्टर्स है उन्हादी स्क्योटी देट कुवां प्रबंध जड़ा हो सरकार द्वारा करना चाहिए तांकि जो डॉक्टर्स देउपर या पैरेमेडिक्स या सड़े सेथ काम में जिनने है इनन उन्हादे हमले हो रहे है ओ रुकं जो कि रुकंधन नाम नहीं लारे बहुत लंबे समय जो कर दूब बना जोहा तो क्यों स्नील परदी जिरे जिनना देवां लाहो है टे यू उन्हाद याज़ा है और वेंटिलेटर देवर्ड ने उना और यहाल बोड़ ना जुक बैर से बैसाखी कातियोहार बना कर लौटा है तेरा अप्रेल को श्रोमणी कमेटी की और से 24,41 श्रद्धालों को 288 अबॉडर से रवाना किया गया था वहीं में श्रद्धालों ने दोनों सरकारों से पताय जा रहा था उसका नाम जंगीर सिंग था और पंजाब पुलिस से सिवा मुक्तवो था देराथ दिल का दौरा पढ़ने से उनका निधन हो गया उनका पार्थिव शरीर भी पाकिस्तान से भारत लाया जाएगा आज पुलिसली टाम चेंग कर दो गया पूर्टर पंजाश्ध दर्शन किते आ उसतों बार सनू निंगाना सभाया फेर मतलकरता आरपोर साहब बेरा से फूरस अरे गुर्दर दखाएगए गैने बहुत बदिया लगा दर्शन करके उतों दिवामा स्क्योर्टी दा बहुत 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 अन्वादा जनार सटेरी स्रक्षा बहुत जादी मतला सीगी अपर सानु को यह थे उजिदी कोई बसक्मीनी मसूसे भी सानु थे खत्रा त्याकर दादी कोई गाल नहीं उस्टे सब् अर्शन दालू जड़ा हर चार मीने बार साल देवित चारवरी उत्फे दर्शन गुर्ता माद कर ली कहुंच दाए ओथों दे दिन्नी में मैनेजमेंट आए उतने वजीरिया आलम ने जाउत फंदी सिक्योर्टी सारे बड़ा वखूबीत और ते सास दिंदे ने किसे नार सारा फर्बांद बड़ा वधिया तरीके ना महमान वाजी कर देने आज साथी तरह हैं सार भी पार्टों पाकिस्तान जड़े के तेना प्रयालनों वसाखी वाड़ा देने वसाखी दिहारा मरॉण ली पाकिस्तान दे अलागला गुर्दोरा साल दे गुर्ता माली गई सीग एब आज भाई अपने नो वापसा रहे है था इंडिक पाली फाजल का डिस्टिक को अज बहुत अच्छा लगा है यह मेरी बहुत भी सामा जुरूर मेरे बच्चाने में पेजरूर जाओ तो सी बहुत बहुत होजी अरेंजमेंट सीक्थ कांदा पीन दा श्क्योट दिगा और जालनदर के किशनपूरा चौक के पास से सड़क हदसे का एक मामना सामने आया है जहां स्कूली बच्चों से बरी हुई रिक्षा खंबे से टकरा गई आपसे के दरां दो बच्चे कभी रूप से घायल हो गए वहें इस्थानी लोगों की मदद से घायल बच्चों को ने पुलिस को दी है से एस नगर पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल करते हुए मलकीत सिंग नवाब को गरफतार किया है जो अंतराजी हत्यार गिरोगों का संचालन कर रहा था जिसके हाथ पर गंदूर सिंग विक्की भी शामिल है जिसके साथ में वहीं पुलिस ने उसक पिस्तॉल मेगजीन भी बरामत की है आपको बता देए कि आरोपी मलकीत सिंग नवाब गोपी घन शंपुरिया और हैरी चड़ा गैंका सहयोगी और सदस्य है साथी नवाब के खिलाफ पहले ही करीब 30 आप राधिक मामले दर्ज किये जा चुके हैं और गिरोगों से अब त लोगस्भा चुनाओं में पंजाब में बीजेपी का किसानों ने विरोध किया है बर्नाला में किसानों ने बीजेपी नेता अरविंद खन्ना का भारी विरोध किया है और आपको ये भी बता देए कि लोगस्भा चुनाओं के मदने नजर अरविंद खन्ना बीजेपी कार करता उससे बैठक करने पहुंचे थे भारते किसान यूनियन उग्राहां द्वारा बीजेपी ने तका विरोध पुलिस ने बैरिकेट लगा कर किसानों को अर्विंद खना के कारिक्रम स्थल पर जाने से रोका है किसानों ने सड़क पर बीजेपी और पुलिस प्रशासन के ख तो सोच है जिस तरीके नाल आपा केंपेंज चिनाना है उस मुद्यादे अपा गल किती है एक मुखमदा से कसान यूनियन नहीं का रही है हम आद्वी पार्टी ते कारिकरता कर रहे है कसान तो बचारा खेट के बैठा है जिन्हादी फसल कट गई है वो मंडी चे बैठा है तो यह जो जत्रबंदिया को मुखमांत साथ देब लोग है कसान नहीं है कसान आज बचारा अपनी महनत दी कमाई बटोरन दी कोशिश कर रहे है अपनी आमदनी बदान दी कोशिश कर रहे है क्योंके सिंजुक्त मोर्च जदा सद्धा भी जड़ पाजपादी जड़ी बु जड़ी मंग हैगी है साथे कसान जड़े अपने हक लेन बास से बाढ़ रहे हैं और लुकी मेन ने बड़े बड़े वहरी गड़ लाए ने के गोडिया बहां याने साथिया मामा ज़िश कर दो दो दिश्या ने गिया तरह पाद लीडर की में सोशा दरे कासी पिंडा चाज आशा चारकते अंब पॉर्स ने अगड़िया मूर आके उत्पे जान नी दिता तया इस फेपोर्स ने गड़िया टेटिका करके साथे साथर रोकिया पुर्स दा नाका लगया है ऐसी आवदा परदार्शन कर लई कड़े हैं साथा कोई शर्क कर दा मसला नी सी यह सले जो अ बस को काबू कर पुलिस को सौपा गया है और परिवार को इंसाफ देने की मांग भी यहां पर रखी गई है फिलाल पुलिस द्वारा जाज परताल की जा रही है कि आज साथ बिखो जी कि मैं पर रहे कि तो जो कहीं देने बान गुए किसे से कुई चाचा गोजर गया जी कुई गौहार दे बंदा है उने का मिनूज मणा इच्डा गया बस दे इनने मुझारे मुटसल कर दे नाल गया च्रागे नू बस टेंड़ दे बड़े बस टेंड़ आगे वापसा रहा है जी बोलते हैं जो मुकसर सामनों पॉल उतरता है उतर है इने मुटसल के सहर दे लागे एक लागे एक राजे मतलब कुई घ्री लगी लगी जते हुपाला ली तो फालबुन उतर है मगरो बस आई जी जी जा रहाने दिगी वी बाईश मिंजा नंबर मेडिकल कॉल जागे दिया और देश में दोजार चुनाओ के गोशना के बाद से चुनावी अभियान के दौरान पंजाब पुलिस ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है जिसके तहत अलगलग नाकों पर चेकिंग के दौरान पुलिस ने कई वाहनों को रोक कर उनक ही गई तो फिरोसपूर से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर आपको तस्विरों में कुछ पुलिस वाले दिख रहे हैं जरसल लोकसवा चुनाओ के मदे नजर चेकिंग अभियान पर तेजी यहां पर कर दी गई है पंजाब में और इसी के चलते हूटर बज रहे जितने कारवाई की जा रही है और इसी कड़ी में एक और गाड़ी रोकी गई आई 20 यह गाड़ी बताई जा रही है जिसमें हूटर बज रहा था और पुलिस वालों ने इसके खलाफ चलानी कारवाई भी की कि तुसी रोकी है और मावला की हुए है तरज मान जोगे सब्सक्राइब कार गैंटेगी जिए अड़ाड़ शुप्टिंग वाई मुएल नाका असी लोंगे रही है और श्पेशल अपना नाकार लेटा हमाले चौंखते सी जाया है जिए बोल्ट मोटर सेखल जिस रंसरा सब्सक्राइब करता है मुख्यमंत्री संग्रूर के आवाज का खेराव किया और मांगी कि आमादेग पार्टी के कैबिरेट मंत्री लाल जी सिंग गुलर को लोगसभाद टिकट मिला है उनका टिकट रद किया जाए और उनका कैबिरेट मंत्री का पद भी समाप्त किया जाए और पूरे देश से वो माफी मांगे नहीं तो हमारे समाज के वरिष्च जन आदमी आवादी पार्टी का विरूथ करेंगे कर रहे हैं कि पहला बुजुर्गा नुदसों भी उनना दी उलाद की कर दिया जेकर मुखी पगव अंतमान है तो पता होना चाहिए भी मेरे जड़े पिछे लाए अकनमे तो की खेव डारे पंजाब दे उनना नुग्यान होना चाहिए पंजाब दे अतियास वरे उनना दे पुर्ख्या ने शायद नहीं दस्या की पाई लालो दे बार से बाबा नानक अपने जीवन दुरान जे कर गया किसे देकर ता सिर्फ पाई लालो जी देकर ऐसे माणा सीवाइव पाई लालो दे बार से अल एसाब मैं बेंदि करनी चाना गा एक सरकार हंका आर्दे भेचे पागल होगी हाँ ऑननोई नहीं समझ लागरी जी किन्नों आसी की नहीं किन्सकी नहीं कहना पशेंगा पाई लालों जी देवंचे जाएं मारा जासा से रामगडी यह देए ही वंचे जिनने दिली बदे की दिली उड़ावे के गुली काड़े ने वह गला सी सुनवा के त्यार मी गुलियां करना साथे लिए कमांस अन्मान दी गाला यह साथा पुष्टानी कारों भार्या शिरमणी अकाली दल चुनाव में मुद्धो को लेकर के गंबीरता से रणनिती बना रही है इसी कड़ी में मेनिफेस्टो कमेटी की तीसरी बैठक्स चंदिगर में होने जा रही है और वहीं अकाली दल मेनिफेस्टो में खासकर युवाओं पर फोकस करने जा रहा है साथी विकास का विजन और पंजाब के मुद्दों पर फोकस करने की बाद भी इसमें की गई है और जालंधर के राममंडी हाईवे पर भीशन सलक हादसे का मामला सामने आया है अभी तक मिली जानकारी के अनुसार घटना के दौरान गाड़ी में तीन व्यक्ति सवार थे जिन में से एक ने मौके पर ही दम तोड़ दिया बाकी दो व्यक्तियों का अस्पतार में इलाज चल रहा है बताये जा रहा है कि इस हादसे में गाड़ी के दोनों एरबैक भी खुल गए वहीं घटना की सूचना लोगों ने पुलिस को दी और मौके पर पहुंची पुलिस पूरे मामले की जाच में चुट गई है बाबा साहिद डॉक्टर अभीम राव अमबेटकर के पोते जस्वंत राव अमबेटकर ने होशारपूर लोगसभा शेत्र से चुनाव लड़ने की खोशना की है आपको बता दे कि डॉक्टर जस्वंत राव अपने परिवार साहिद गुरुनगर अमरिटसर में सचखंड हरी मंदिर साहिब में नत्मस्तक होने के लिए पहुंची तो वहीं डॉक्टर जस्वंत राव ने बताया कि वो मुंबई से सीधे अमरिटसर एयरपोर्ट पहुंचे उसके बाद से पवन वालमेकी तीर्थ के दर्शन होने किये जिसके बाद वो सचखंड हर मंदिर साहिब गुरु घर भगवान का अशिर्वाद लेने के लिए पहुंचे जनों भी कोई बिगलब जोणाया बड़ा देश नूं बचाओन लई कौम नूं बचाओन लई मजम नूं बचाओन लई ते सावतों सरमोर हर मंदर सावया जित्थों आपा बिगलब जा मांगे ते कामजा भी अवाच्छों होगी इत्थे आके जनाने चुठ यां कसमा खा जिड़ा पूरे पात्ते भी खराब है ते पंजाच जादा करके वालमी की मंदिर से सीधा मया भी गोल्डन टेंपल यहां आया हूं माथा टेकने के लिए असिद्वाद लेने के लिए आया हूं आने वाले पार्लेमेंट के इलेक्शन में होश्यारपूर से मैं इलेक्शन लड़ने जा रहा हूं कि होश्यारपूर यह कॉंस्टिजिंसी है कि वहां से हमारे पिता जी ने 1964 में डॉक्टर बाबा सब अमबेट करके अकेले लड़के ने 1964 से लड़ाया था एक लेक्शन नव हजार फूर्टर से उनकी पीछे रहे गए पंजाब टाइमस देख रहे थे आप वोलेटिन में फिलाल इतना ही नमस्कार